दोस्तों, ये कहानी है एक अनपढ़ पिता की और उसके पढ़े लिखे लड़के की। इस कहानी से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। एक बुजुर्ग व्यक्ति सड़क के किनारे समोसे बेचकर अपना परिवार चलाया करता था। वह व्यक्ति अनपढ़ होने की वजह से अखबार नहीं पढ़ पाता था और साथ ही ज़्यादा उम्र होने के चलते उसकी देखने और सुनने की क्षमता कम हो गई थी। इन्हीं हालातों की वजह से वह टीवी और रेडियो से वंचित रह गया था। इन सब के बावजूद भी वह काफ़ी समोसे बेच लेता था। उसकी बिक्री में रोजाना बढ़ोतरी होती जा रही थी, जिससे उसने और ज़्यादा आलू खरीदना स्टार्ट कर दिए। साथ ही पहले वाले चूल्हे से बड़ा और बढ़िया चूल्हा खरीद कर ले आया। उसका व्यापार लगातार बढ़ता जा रहा था। तभी उसका बेटा बाहर पढ़ाई करके लौटता है और अपने बुजुर्ग पिता का हाथ बटाने लग जाता है। लेकिन उसके बाद एक अजीबोगरीब घटना घटी। बेटे ने अपने पिता से पूछा, पिताजी क्या आपको मालूम है कि हम लोग एक बड़ी मंदी से गुजरने वाले हैं? उसके पिता ने जवाब दिया, नहीं। लेकिन उसके पिता ने बड़ी उत्सुकता से जानना चाहा, जिससे हम पहले ही संभल सकें। तो बेटे ने कहा, अंतर्राष्ट्रीय परिस्थिति बड़ी गंभीर होने वाली है, अपने सभी के घरेलू हालात और भी बुरे होने वाले हैं। हमें आने वाले बुरे हालातों का सामना करने के लिए तैयार हो जाना चाहिए। उस बुजुर्ग पिता ने सोचा कि उसका बेटा बाहर पढ़कर आया है, अखबार पढ़ता है, रेडियो सुनता है, इसलिए उसकी सलाह को हल्के में नहीं लेना चाहिए। अब दूसरे दिन जैसे ही निकला, उस बुजुर्ग व्यक्ति ने पैसों को बचाने के चक्कर में आलू खरीदना कम कर दिए। उसने अपना साइन बोर्ड जो कि टंगा हुआ था उसको उतार दिया। अब उसका जोश धीरे धीरे कम होने लगा। जल्दी उस दुकान पर आने वाले ग्राहकों की संख्या कम होने लगी, जिससे उसकी आमदनी जो कि दुकान से होती थी उसमें बहुत ज़्यादा गिरावट आने लगी। और उसी टाइम वो बुजुर्ग व्यक्ति अपने बेटे से कहता है, तुम सही कह रहे थे, हम लोग बहुत मंदी के दौर से गुजर रहे हैं। मुझे खुशी है तुमने वक्त से पहले ही सचेत कर दिया। दोस्तों, इस कहानी से हमें बहुत बड़ी सीख मिलती है, वो ये कि हम अपने सलाहकार, जिन लोगों से हम सलाह लेते हैं, उन्हें सावधानी से चुनें, क्योंकि 90% लोग लाइफ में इसीलिए फेल हो जाते हैं। ज़रूरी नहीं हर बुद्धिमान व्यक्ति सही हो। दोस्तों, अगर ये कहानी आपको पसंद आई तो कहानी को लाइक ज़रूर करना और साथ में एक कमेंट ज़रूर करना कि आपको ये कहानी कैसी लगी। और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर बेल आइकन ज़रूर दबाना। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट स्टोरी में। नमस्कार, जय हिंद।